चलिए नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस शिक्षा विद सौरभ यूट्यूब चैनल पे और मैं सौरभ। तो हम लोगों ने पीछे बात करी थी वैदिक_काल में कि लास्ट में मैंने आपको उस कक्षा में ये बता दिया था किस नदी को किस नाम से जाना जाता था। वहाँ एक क्वेश्चन पूछा गया था, चलते हैं सेगमेंट पे फिर बातचीत करेंगे। देखिए वहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया था, जैसे मैंने ये बताया था कि कौन कौन सी नदी और वर्तमान नाम क्या क्या, ये सारी चीज़ें मैंने पीछे बता रखी हैं, तो वहाँ आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो आगे देखिए जो एक क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन ये पूछा गया था कि एक वहाँ का प्रांत था जिसको ब्रह्मवर्त प्रांत के नाम से जानते थे। तो पूछा गया था क्वेश्चन, जो ब्रह्मवर्त प्रांत था ये किन नदियों के मध्य स्थित था। यही क्वेश्चन, एकदम यही लाइन थी, यही क्वेश्चन पूछा गया था। तो मैं ये बता दूं कि जो हमारी सरस्वती नदी है, सरस्वती नदी, सरस्वती नदी और सरस्वती नदी और एक नदी थी दृश्यंती, दृश्यवती नदी, इन नदियों के मध्य में यहाँ पे जो प्रांत स्थित था उसे कहते हैं ब्रह्मवर्त प्रांत। तो अगर ये क्वेश्चन रिपीट होता है, क्वेश्चन ऐसा था तो इसलिए मैंने बता दिया। तो ब्रह्मवर्त प्रांत सरस्वती नदी या दृश्यवंती नदी के किनारे स्थित, बीच में स्थित है, दोनों नदियों के बीच वाले। अक्सर देखिए उस समय आप ये अब तक जितना पीछे आपने पढ़ा है सब में देखा होगा कि दोनों नदियाँ जो भी सभ्यता पाई गई वो नदियों के किनारे, किसी नदी के किनारे या दो नदियों के मध्य में या तीन नदियों के मध्य में, क्योंकि पानी वानी आसानी से नदियों से मिल जाता है ना, कृषि भी आसानी से हो जाती है, पशुपालन भी आसानी से हो जाता है, सब कुछ नदियों पे, पानी पे निर्भर था, इस वजह से। तो समझिएगा, तो ब्रह्मवर्त सरस्वती नदी या दृश्यवंती नदी के मध्य में स्थित है। अच्छा, एक और क्वेश्चन पूछा गया था, ऋग ऋग्वैदिक_काल में पीपल, पीपल को क्या बुलाते थे? हम लोग पीपल को पीपल कहते हैं इस समय, तो उस समय पीपल को किस नाम से जानते थे? तो पीपल को एक नाम दिया जाता था अस्वस्थ, ठीक है, अस्वस्थ, ये इस नाम से पीपल को उस समय उच्चारित किया जाता था, मतलब पीपल को पीपल ना बोल के ये नाम यूज़ किया जाता था पीपल के लिए। तो मेरे हिसाब से नदी से संबंधित जो क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हुए होंगे। आगे चलेंगे, आज हम हम वैदिक_काल की ही बात करेंगे, आज भी वैदिक_काल की ही बात करेंगे, लेकिन वैदिक_काल में उसके आगे चलने की कोशिश करेंगे। देखिएगा वैदिक_काल, अब समझिएगा वैदिक_काल की तो बात करेंगे, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, वैदिक_काल की बात करेंगे। जो नदियों के बारे में हम लोगों ने पूरी पूरी बात कर ली थी वैदिक_काल में। अब हम क्या बात करेंगे, तो देखिए जब ये सिंधु नदी के किनारे रहते थे, जब आर्य लोग सिंधु नदी के आसपास वाले क्षेत्र में रहते थे, तो ये तो वहाँ पे पर्वत भी थे, पठार भी थे, पठार तो खैर नहीं है वहाँ पे, तो पर्वत थे। तो इन लोगों ने उनका नाम रखा हुआ था। अब देखिए ये किस पर्वत को किस नाम से बुलाते हैं। जब नदियों, नदी के बारे में ये लोग अलग अलग नाम रख दिए थे, तो वैसे ही इस समय का जो हिमालय है उसको कुछ और बुलाते थे, इस समय का जो सुलेमान है उसको कुछ और बुलाते थे। तो वैसे ही समझेंगे। तो उस समय के मतलब ये जो ऋग्वैदिक काल में जितने भी पर्वत हैं उनका ऋग्वेद में ही में ही सब मिलेगा। मतलब ऋग्वेद में, ये समझिएगा, ऋग्वैदिक काल के ऋग्वेद में ही किस पर्वत को किस नाम से बुलाया जाता था ये हमें जानना है। तो समझिएगा, एक था हिमवंत, नाम से आपको पता चल गया होगा सर ये किसकी बात हो रही है। हिमवंत का मतलब जो इस समय का हमारा हिमालय है, हिमालय, और ये हिमालय कहाँ है? भारत में, ठीक है, समझिए। हिमवंत को जो हिम, हिमालय को ये लोग हिमवंत कहते थे। कौन कहता था? जो आर्य थे। आर्य के साथ साथ ये हिमालय का नाम ऋग्वेद में हिमवंत है, समझिएगा। हिमालय का नाम ऋग्वेद में क्या है? हिमवंत है, ठीक है। बाकी आर्य यूज करते थे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलिएगा, इन्होंने एक और नाम रखा था शिलावंत, एक नाम था शिलावंत। शिलावंत को जो इस समय का सुलेमान पर्वत है, अब दिमाग में सर सुलेमान तो भारत में है नहीं, हाँ सही बात है, भारत में नहीं है, ये कहाँ है? पाकिस्तान में, पाकिस्तान में। तो शिलावंत जो है वो कहाँ है? पाकिस्तान में। और सुलेमान का नाम ऋग्वेद में शिलावंत मिलता है। ये ऐसे याद करना है क्योंकि देखिए नाम एक जैसे ही लग रहे हैं कि हिमवंत मतलब हिमालय, अनुमान आप लगा सकते हैं, और शिलावंत सुलेमान। अब देखिएगा इसके साथ भी क्या कुछ थे, हाँ एक और नाम मिलता है मूजवंत, ये बहुत खास था। जो मूजवंत पर्वत था, यहाँ से जो आर्य थे, मूजवंत पर्वत से जो आर्य थे यहाँ से सोमरस मंगवाते थे, सोमरस मंगवाते थे। अब समझिएगा, जैसे आज के ज़माने में लोग बियर घटकते हैं, बियर जिसको कहते हैं, बियर ना समझ में आए, ज़्यादा अंग्रेजी हो जाए तो दारू समझ लीजिएगा। तो उस समय का जो सोमरस होता था वो, वो ये उसी लिए पिया जाता था। जो सोमरस होता था वो बियर या दारू समझ के ही पिया। तो ये लोग जो आ रहे थे मुजवंत, यहाँ से सोमरस मंगवाते थे। तो मेरे साथ तीनों पर्वत क्लियर हो गए, हिमवंत क्या होता था, शिलावंत क्या होता था और मुजवंत क्या होता था, और यहाँ से क्या लोग मंगवाते थे। देखिए एक चीज़ और मैं बताऊं कि जो आर्य लोग थे, जो आर्य लोग थे ये लोग विंध्य पर्वत के बारे में नहीं जानते थे। भाई कहेंगे सर वह हिमालय जानते थे, उसके बाद सुलेमान जानते थे और मुजवंत जानते थे, तो क्या ये विंध्य पर्वत को जानते थे? क्वेश्चन पूछा गया था कि ये लोग विंध्य पर्वत को जानते थे, तो नहीं। ये लोग जो आर्य थे इन लोगों को विंध्य पर्वत की जानकारी नहीं थी, जानकारी नहीं थी। ठीक है, विंध्य पर्वत की जानकारी आर्य लोगों को नहीं थी। अब समझिए चले, अगर विंध्य पर्वत की जानकारी नहीं है, इसका मतलब ये अनुमान लगा सकता है कि सर वहाँ से लेके ये विंध्य पर्वत के पहले तक निवास करते थे, मतलब इनका विस्तार विंध्य पर्वत तक था ही नहीं। अगर विस्तार रहता विंध्य पर्वत तक तो ये विंध्य पर्वत के बारे में भी जानते हैं कि हाँ विंध्य पर्वत है, लेकिन यहाँ तक ये निवास ही नहीं करते थे। वो सिंध वाले क्षेत्र, पंजाब वाले प्रांत में, सिंधु नदी के आसपास वाले क्षेत्र में रहते थे। तब उन्हें पता था कि इधर हिमालय है, इधर सुलेमान है, ये पता था उन्हें। लेकिन जब सिंधु नदी विंध्याचल पर्वत के आसपास रहेंगे नहीं तो पता कैसे चलेगा, तब उन्हें जानकारी विंध्याचल पर्वत की नहीं थी। साथ में एक चीज़ और जानिएगा कि जो आर्य लोग थे इन लोगों को समुद्र के बारे में भी जानकारी नहीं थी, समुद्र की जानकारी नहीं थी, जानकारी नहीं थी। ठीक है, इनको समुद्र की जानकारी भी नहीं थी। आप समझेंगे समुद्र की जानकारी क्यों नहीं थी, क्योंकि ये समुद्र, अब एक चीज़, जब भाई अगर आप हिमालय वाले क्षेत्र में रहते हो तो आप कैसे समुद्र के बारे में जान पाओ। जब आप विंध्य पर्वत क्रॉस करते और गुजरात वाले हिस्से के आखिरी तट पे जाते तब तो आप समुद्र को देख पाते। जब आपने किया ही नहीं तो आप समझेंगे कैसे। तो सर क्या ये समुद्र को बारे में जानकारी नहीं थी? हाँ, इनको जानकारी नहीं थी। लेकिन पता है ये समुद्र को जो सिंधु नदी थी, जो सिंधु नदी थी, सिंधु नदी को ये लोग समुद्र समझते थे। हाँ देखिए, सिंधु नदी को समुद्र समझते थे। ठीक है, तो ये लोग सिंधु नदी को ही समुद्र समझते थे आर्य, क्योंकि वहीं तक उनकी सीमा थी। जैसे एक चीज़ समझिएगा कि जैसे हम लोग हैं, हम लोगों को अगर नहीं पता है, कोई ऐसा गांव का लड़का जो कभी शहर में नहीं निकला है, अगर उसे पिज़्ज़ा मिल जाए तो उसे पिज़्ज़ा के बारे में नहीं पता है कि भाई पिज़्ज़ा क्या होता है, नहीं पता है। अगर वो कभी नहीं जाना है, पिज़्ज़ा जैसा उसके यहाँ कुछ मिल रहा है तो आप कहेंगे ना अरे ये तो पिज़्ज़ा है, करेगा ना। तो वैसे ही जो आर्य थे वो कभी भी गए नहीं थे, समुद्र को देखे नहीं, भैया पानी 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 है, ब्लू है, पानी पानी सब ये देखे नहीं थे, जिसकी वजह से वो ये सोचते कि यही सिंधु नदी है, यही समुंदर है, क्योंकि भाई सिंधु नदी वास्तव में बहुत बड़ी है, जैसे गंगा नदी है, तो सिंधु नदी को ये लोग समुद्र समझते थे। ठीक है, आगे आइए चलते हैं। तो एक चीज़ और आएगी, नहीं अगर ये चीज़ क्लियर हो गई तो आगे चलते हैं।
एक चीज़ और, ये लोग क्या सर, जैसे अभी हम लोग हैं, हम लोग लड़ाई उड़ाई करते हैं, मार पिटाई करते हैं, तो ये लोग भी करते थे। हाँ, इन लोगों में भी लड़ाइयाँ होती थी, जो एक कबीला दूसरे कबीले से लड़ता था, जीतता था, हराता था, बहुत मार पिटाई करते थे सब, बहुत बेकार इंसान थे। मतलब जितना अंधविश्वास इस समय फैला है ना, कहीं ना कहीं उसके पीछे ये सब कारण है। इन्हीं सभी का लेखा पोता जितना बड़ा है, जितना इन्होंने लपेट के सान के फेंक दिया, वही सब हम लोग हम लोग ढो रहे हैं आज। शायद इन लोगों ने इतना गोबर नहीं किया होता तो आज इतनी परेशानी नहीं होती। ये लोग बहुत फूक के गए, इतना समझिए। कुछ ऐसी नहीं है कि सब कुछ फूका इन लोगों ने, बहुत कुछ हमें दिया भी है, लेकिन उसके साथ साथ ये ये लोगों ने मतलब बहुत गलत किया है। अंधविश्वास में फैलाने का इन लोगों का पूरा पूरा हाथ रहा है आर्यों का। अभी उत्तर वैदिक काल में तो ये लोग पूरा भरभंड कर देंगे, इतना नरक मचा देंगे कि पूछिएगा नहीं। तो देखिएगा, जब ये लोग साथ में रहते थे, कबीला रहता था, इस कबीले का नेता कोई, इस कबीले का नेता कोई, तो ये लोग लड़ाई भी करते थे। तो ऋग्वेद में एक शब्द मिला है युद्ध के लिए। मान लीजिए कबीला ए है और अगर वर्सेज कबीला बी होता है, दोनों के बीच युद्ध होता है। जब युद्ध होगा तो मार पिटाई होगी, जब मार पिटाई होगी तो इस युद्ध के लिए जिस जिसको हम लोग युद्ध बोलते हैं, ऋग्वेद में इसके लिए एक शब्द का यूज किया गया है युद्ध के लिए। युद्ध के लिए ये लोग गविष्टि शब्द का यूज करते थे, गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो युद्ध के लिए ये लोग गविष्टि शब्द का प्रयोग करते थे। गविष्टि का मतलब गायों के लिए लड़ाई, अभी बताएंगे गायों के लिए लड़ाई क्यों करते थे, देखिएगा। दूसरी चीज़, ये लोग युद्ध करते थे, मान लीजिए कबीला ए है वर्सेस कबीला बी है, तो युद्ध करेंगे तो गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया। और इसे ध्यान रखेंगे, ये पूछा गया है तो कि ऋग्वेद में युद्ध के लिए किस शब्द का यूज किया गया है, तो ऋग्वेद में ऋग्वेद में युद्ध के लिए गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया है। ऋग्वेद में युद्ध के लिए गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया है, या युद्ध के लिए गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया। कैसे भी घुमा फिरा के पूछेगा पता रहेगा तो कर ले जाएंगे। देखिए ये चीज़ें हो गई। अब इसके आगे चलिए सर, ये युद्ध करते थे, ठीक है, तो और भी क्या इनका क्या काम था। जो आर्य लोग होते थे, इनका जो जीवन होता था, समझिएगा, ये पूरे तरीके से जो इनका जीवन होता था ये किस पे होता था, चरवाहा किस्म का, ये समझ लीजिएगा, पूरा जीवन चरवाहा किस्म का होता था। मतलब इनके पास कुछ पशु होते थे, पालते थे, उन्हीं को लेके चराते थे, उनसे मिल दूध दूध मिलता था, खाते पीते थे और उन्हीं को बेच उच के पैसा कमाते थे। अरे पैसा का इस समय फाइव स्टार खाना तो खाना नहीं है, जहाँ पशु चरेंगे उसी का अपनी झोपड़ी बनाई वहीं रहने लगी, बात खत्म हो जाती थी। फाइव स्टार में रहना नहीं है। तो जीवन इनका चरवाहा किस्म का था। अब अब देखिए, चरवाहा किस्म का था, या इसी चरवाहा को एक और नाम दिया जाता है जिसका नाम है अर्ध यायावर, चाहे चरवाहा किसी में समझिएगा, चाहे अर्ध यायावर समझिएगा, चाहे इसे, चाहे अर्ध यायावर को एक नाम देता घुमक्कड़, ठीक है। तो घुमक्कड़ किसी भी नाम से परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो आर्यों का जो जीवन था वो चरवाहा किस्म का था, मतलब ये लोग चरवाहा थे, और या फिर अर्ध यायावर उसे कहते हैं, या घुमक्कड़। ये तीनों नाम आप याद रखेंगे कि ये इनके जीवन के लिए प्रयोग किया गया है किसमें, ऋग्वेद में। ये लोग घूमते थे। अब देखिए ये कैसे रहते थे, क्या करते थे। अब देखिए जब कोई व्यक्ति चरवाहा है, समझिएगा, कोई भी व्यक्ति अगर ये चरवाहा है तो कभी भी एक जगह तो रुकेंगे नहीं भाई। अगर बरसात का मौसम है तो बरसात चलिए झेल भी ले जाएंगे थोड़ा, भाई डेली तो बारिश नहीं होगी, या डेली भी होती दो चार दिन होगी, दस दिन होगी, फिर उसके बाद खुल जाएगा मौसम, झेल भी ले। लेकिन अगर ठंडी पड़ती है, एकदम कड़ाके की ठंड आ जाती है, तो फिर झेलना मुश्किल है, या कड़ाके की गर्मी आ जाती है फिर झेलना मुश्किल है। तो ये लोग क्या करते थे, एक जगह को छोड़ के दूसरे जगह चले जाते थे। अब जब दूसरे जगह चले जाएंगे तो जाहिर सी बात है, अब चल दूसरे जगह जाने की और भी वजह होती थी, मौसम होती थी, ये समझिएगा। जैसे कोई ऐसा क्षेत्र है जो बरसात के मौसम में हरा भरा है, ठीक है, लेकिन गर्मी के मौसम में वहाँ पे सारी घासें ख़त्म हो गई हैं, सारा चारागाह ख़त्म हो गया। जब चारागाह ही नहीं बचेगा, चरने के लिए ही कुछ नहीं बचेगा, तो जाहिर सी बात है ये छोड़ के दूसरे जगह पलायन करेंगे। तो इनका जो जीवन था वो अस्थायी था, समझिएगा, ये अस्थायी जीवन जीते थे। अस्थायी का मतलब हो गया कि एक जगह रह के ये जीवन नहीं जीते थे, ये बस ऐसे घूमते रहते थे, मन का मौजी रहते थे सब। तो जी जो इनका जीवन था वो अस्थायी था। तो मेरे हिसाब से चरवाह, अर्धवाह और जीवन इनका कैसा था, अस्थायी था। अब ये समझिएगा, अच्छा चरवाहा हैं तो ये क्या करते होंगे, पशुपालन करते होंगे, ये भी समझ लीजिए, पशुपालन करते थे, ठीक है। तो आर्यों का जीवन चरवाहा किस्म का था। चरवाहा इसलिए थे क्योंकि पशुपालन करते या पशुपालन करते थे चरवाहा हुए, और चरवाहा होने की वजह से ये लोग अस्थायी जीवन जीते थे, मतलब आज यहाँ कल वहाँ परसों यहाँ, ऐसे घूमते रहते थे। चलिए अब देखिएगा, जो आर्य हमने अभी आपको बताया था कि ये लोग कबीले में रहते थे, कबीला। अब सही है, कबीला का मतलब क्या हो गया, कबीले का मतलब हो गया ग्रुप, ठीक है। तो ये लोग ग्रुप में रहते थे, जैसे ग्रुप ए हो गया, छोटा सा है तो ग्रुप बी हो गया, उससे बड़ा, ग्रुप सी, ग्रुप डी, मतलब कबीला ए, कबीला दो, कबीला सी। अब समझिए, जैसे मान लीजिए कबीला ए में कोई व्यक्ति है जो थोड़ा, जिसके पास ज़्यादा गाय हैं, ज़्यादा घोड़े हैं, थोड़ा शरीर से हट्ट पुष्ट है, थोड़ा समझदार है थोड़ा सा, तो उसे नेता बना दिया जाता था, उस कबीले का मुखिया बना दिया जाता था। मान लीजिए, जैसे एक चीज़ समझिएगा, तो घर ही होता है अपना। घर में क्या होता है कि भाई ठीक है जितने लोग हैं ठीक है अच्छी बात है। अब घर में कोई ज़्यादा पढ़ता है, थोड़ा कम पढ़ा होता है, उससे कम पढ़े होते हैं, अनपढ़ होते हैं काकठू। अब जब घर में ये कंडीशन होती है तो घर में कोई ऐसा व्यक्ति होता है जब मुखिया, मुखिया ज़रूरी नहीं है कि बहुत पढ़ा लिखा हो, ये ज़रूरी नहीं है, मांग के ऊपर डिपेंड करता है कि घर में मांग कैसी है। अगर पढ़े लिखे की जरूरत है तो पढ़ा लिखा मुखिया होता है, अगर हाँ काम चल जाएगा तो ऐसे ही। वैसे ही उस समय में ज़रूरी नहीं कि वो बहुत पढ़ा लिखा हो, समझदार हो, लेकिन हाँ उस कबीले का मालिक बनाया तभी जाएगा जब उसे उस कबीले के सभी लोग चाहेंगे कि हाँ ये ठीक इंसान है, थोड़ा सा विश्वास किया जा सकता है, तो उसे मालिक बना दिया जाता था। अब देखिए इन कबीलों में एक कबीले का नाम आपने सुना होगा भरत कबीला, ठीक है। इन कबीलों में जैसे कबीला एक, कबीला बी, सी, क, ख, जैसे भी ये समझाने के लिए है, लेकिन इस कब, हर एक कबीले का नाम होता था, कबीले का नाम होता था। और एक सबसे महत्वपूर्ण मतलब इम्पोर्टेंट कबीला है जिसका नाम है भरत कबीला। क्या नाम है? भरत कबीला। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो ये भरत कबीला है ये बहुत महत्वपूर्ण कबीला है। अब इसी भरत कबीले पर भारत का नाम रखा गया। क्या रखा गया? जो ये भरत कबीला है इसी के ऊपर हमारे देश का नाम भारत रखा गया है। समझिएगा, इस भारत का नाम भरत कबीले पर ही रखा गया है। तो आपको एकदम दिमाग में आना चाहिए कि भरत कबीले के नाम पर ही भारत का नाम रखा गया है। अब समझिएगा कि हम लोग लोगों का नाम कहाँ से शुरू होता है, हमारे इस पूरी कायनात का। हाँ भाई, हमारे कायनात का मतलब हम भारत के नागरिक हैं तो हम भारत को ही सब कुछ सर्वसत्ता मानेंगे, बाकी दुनिया जाए तेल लेने, कोई मतलब नहीं है। तो देखिए भरत कबीला भारत का नाम रखा गया, ठीक है। तो अब क्या हुआ, हर कबीले में कुछ गुरु होते थे। जैसे एक चीज़ समझिएगा, जैसे हमारे यहाँ पुरोहित होते हैं ना कि भाई अगर घर में किस किसी को शादी करवानी है तो वही पंडित जी आएंगे, कोई किसी की डेथ हो गई है तो वही पंडित जी आएंगे, मतलब कुछ भी है, शुभ है चाहे अशुभ है, दोनों में एक ही पंडित आते थे। वैसे ही क्योंकि पुरोहित होते थे उन्हें ही सौंपा जाता था। वैसे ही जो भरत कबीला होता था, मतलब जितने भी कबीले होते थे उनका कोई ना कोई पुरोहित होता था। अब वो पुरोहित कितना प्रभावशाली है वो बाद में डिपेंड होता था। तो देखिएगा, तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, इसके साथ और बहुत सारे कबीले थे, उनके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे, क्योंकि वहाँ उन लोगों के बीच एक युद्ध हुआ था और उसी युद्ध से क्वेश्चन बना हुआ है। तो पहले समझेंगे। देखिएगा, जो एक भरत कबीला था, समझिएगा भरत कबीला, एक भरत कबीला था जिसके बारे में अभी हम लोगों ने चर्चा करी थी। भरत कबीले के अलावा पांच कबीले को मिला के पंचतंत्र कहा जाता था। जो जो ये ये था, पांच कबीले भी नाम लिखेंगे जिनको कहा जाता था पंचजन। इन पांचों कबीलों को मिला के क्या कहा जाता था? पंचजन। अब समझिएगा, तो पंचजन में कौन कौन से पांच कबीले आते थे उनको समझिएगा। देखिएगा, पहला था पूर्व, पूर्व यदु, पहला ये हो गया, दूसरा यदु हो गया, तीसरा लिखेंगे तुर्वस, तीसरा हो गया, चौथा लिखेंगे तुर्वस के बाद अणु, और जो पांचवा कबीला था उसे कहते थे द्रुह, ठीक है, ध्रुव, ध्रुव है चाहे ध्रुहु, ठीक है। देखिएगा, जो पूर्व कबीला, यदु कबीला, तुर्वस कबूला, अणु कबीला, द्रुह कबीला, तो ये पता है कबीलों का नाम जो उनके मुखिया होते थे उनके नाम पे रखा जाता था। तो ये मान लीजिए पुरु कवि जो इनका मुखिया रहा होगा उसका नाम पुरु रहा होगा, इसका नाम यदु रहा होगा, इसका नाम तुर्वस रहा होगा, इसका नाम अणु रहा होगा, इसका नाम ध्रुव रहा होगा। ये पांचों कबीलों को सम्मिलित रूप से, क्योंकि एक साथ अगर रह रहे हैं और एक चीज़ साझेदारी कर रहे हैं, तो इन पांचों कबीलों को एक नाम दिया जाता था जिसे नाम दिया जाता है पंचजन। पंचजन मतलब पांचों को मिला के एक जगह कह देना पंचजन। अब क्या होता है समझिएगा, इस पंचजन और भरत कबीला में भैया बनती नहीं थी। अब बनेगी क्यों नहीं समझिएगा, कुछ ना कुछ तो कारण होगा। होता क्या था, इन भरत कबीले के गुरु होते थे। तो अगर भाई भरत कबीले हमने कहा ना कि सबके गुरु कुछ न कोई ना कोई तो होगा, तो जो भरत कबीले के गुरु थे, एक देखिए दो गुरु थे, पहले समझिएगा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। एक गुरु थे विश्वामित्र, नाम सुना होगा आप लोगों ने, विश्वामित्र। और दूसरे गुरु थे जिनका नाम था वशिष्ठ, वशिष्ठ। अब समझिएगा, जो ये विश्वामित्र और वशिष्ठ, पूरी लड़ाई इन्हीं दोनों लोगों के कारण होती है। अब इन्हीं दोनों लोगों के कारण होती है तो इसका मतलब समझिए, देखिए होता क्या है कि विश्वामित्र जो विश्वामित्र थे वे पहले भरत कबीले के क्या होते थे, गुरु होते थे। समझिएगा, पहले ये भरत कबीले के गुरु थे। अब क्या हुआ, भरत कबीले के लोगों ने किसी वजह से विश्वामित्र को यह कहा कि नहीं, आप हमारे गुरु नहीं रहेंगे। भाई कोई बहुत समय से अगर किसी का गुरु रहता है, विश्वास हो जाता है कि हम ही बड़े श्रेष्ठ हैं, हमारी बात मानी जाएगी, सब कुछ किया जाएगा। लेकिन अगर किसी वजह से उस नहीं माना जाता है और दिक्कत हो जाती है तो समझिएगा, तो विश्वामित्र भरत कबीले के गुरु थे, तो भरत कबीले के लोगों ने इनको, विश्वामित्र को गुरु पद से हटा दिया।
गुरु पद से हटा दिया। अब समझिएगा, जब इनको गुरु पद से हटा दिया गया तो इनके दिमाग में खुराक खुरापात घुस गई, अरे ससुरा ये तो हमका ही हटा दिया, मतलब हम ही इन लोगों को पढ़ाए लिखाए समझाए इन लोगों को बनाए और यही हमें हटा दिया। अब इनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंच गई, कहे वो अब हम क्या करेंगे। इन्होंने कहा कि बेटा तुम हमें हटाए हो, छोड़ेंगे नहीं तुम्हें। बोले क्या करोगे? बोले कहें कि इस पूरे भरत कबीले को ही हम नष्ट कर देंगे। किसने कहा? विश्वामित्र ने कहा। बोले ठीक है, नष्ट कर लीजिएगा। अब क्या होता है ये समझिएगा। एक नदी हमने आपको बताई थी, पुरुषणी नदी, पुरुषणी नदी, या इसी को जो इस समय का नाम है वो है रावी नदी। अब समझिए, पुरुषणी नदी या रावी नदी के किनारे पे ये एक युद्ध होता है। अब युद्ध का नाम क्या होता है? जिसका नाम रखा जाता है, जिसका नाम रखा जाता है दास राग युद्ध। ठीक है, एक युद्ध होता है पुरुषणी नदी के किनारे जिसका नाम होता है दास राग युद्ध। ठीक है, अब अब दिमाग में सर दस राग युद्ध होता तो है भाई, युद्ध होने के लिए दो पक्ष होने चाहिए ना, तो किनके किनके बीच होता है? जो दस राज युद्ध होता है वो भरत कबीला, भरत कबीला वर्सेस कौन? ये पंचजन, पंचजन। समझिएगा, परुषणी नदी के किनारे एक युद्ध होता है जिसे दस राग युद्ध के नाम से जानते हैं, और ये युद्ध भरत कबीला वर्सेस पंच कबीला के, पंचजन कबीला के मध्य होता है। अब समझिएगा, बाद में जब कारण क्या होता है, कारण ये होता है कि पहले भरत कबीले के गुरु थे विश्वामित्र, इनको गुरु पद से हटा दिया। जब गुरु पद से ये हटाए जाते हैं तो इनके दिमाग में भाई आत्मसम्मान को ठेस पहुंचती है, ये कहते ना इससे कैसे छोड़ देंगे तुम्हें, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, इनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंच जाती। बोले ठीक है, तो ये कहते हैं हम तुम्हारा नाश कर देंगे। नाश का मतलब ख़त्म कर देंगे बेटा तुम्हें, हमने तुम्हें बनाया तो हम तुम्हें ख़त्म भी कर सकते हैं। गलतफहमी में आ जाते हैं गुरुजी ज़्यादा उत्तेजित होके। दस राग युद्ध में भरत कबीला वर्सेस पंचजन हो जाता है, पूरी लड़ाई होती है, भीषण मार काट खून खराबा कुल हो जाता है। बाद में होता क्या है, जो भरत कबीला होता है, भरत कबीला ये विजयी होता है, विजयी हुआ। अब समझिएगा, चलिए ठीक है सर, मतलब इनका घमंड तो ख़त्म हो गया ना विश्वामित्र का, कि ठीक है भरत कबीला लास्ट में इन्होंने कहा था कि हम तुम्हारा नाश कर देंगे, लेकिन इन्हीं का हो जाता है नाश और ये विजयी हो जाते हैं। तो भरत कबीला क्या हो गया, विजयी हो गया। अब एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि सर जब युद्ध हो रहा था, दशहरा युद्ध हो रहा था, तो भरत कबीले का राजा कौन था, मतलब मुखिया कौन था? तो देखिएगा उस समय भरत कबीले का जो राजा था उनका नाम था राजा सुदास। सुदास, हाँ ठीक है, क्या नाम था? राजा सुदास। तो भरत कबीले के जो उस समय के राजा थे उनका नाम था सुदास। अब समझ में आएगा सर ठीक है, ये सारी कहानी आपने बता दी कि पंचजन ये हो गया, तो ये जो दशराग युद्ध हुआ इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है? ये तो मनगढ़ंत आप बना सकते हैं, नहीं तो देखिएगा इसकी पूरी जानकारी, मतलब इस दस राग युद्ध की पूरी जानकारी जो उल्लेख मिलता है कि हाँ ऐसे ऐसे लड़ाई हुई थी इन दोनों की, दस राग युद्ध का जो उल्लेख मिलता है, उल्लेख मिलता है तो ये कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलेगा। चलिए ठीक है सर, अगर ऋग्वेद में कहाँ मिलता है तो ऋग्वेद के जो सातवां मंडल है, सातवां मंडल, तो दस राग युद्ध की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? ऋग्वेद के सातवें मंडल से हमें दस राग युद्ध की जानकारी मिलती है। तो मेरे हिसाब से इतनी बातें आपको क्लियर कट में पूरी तरह के समझ में आ गई होंगी। क्लियर है आप लोगों को, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है? तो इसे यहीं रोकेंगे, फिर अगले वाले क्लास में मिलेंगे किसी अन्य टॉपिक पे, इसी के आगे मिलेंगे, अन्य टॉपिक नहीं होगा, ठीक है। तब तक के लिए हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगी वास्तव में कि आपको ये समझ आया कि हाँ बढ़िया चीज़ है, तो शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे तब तक आगे, सबको जय हिंद।